दोस्तों, अगर हमें दिल्ली से B.A.M.S करना हूँ, तो हमारे पास दो ओप्शन्स होते हैं फर्स्ट, आयरवेदिक एंड युनानी टिब्या कॉलेज जो करोलबाग में सिचुएटेड है सेकिंड, चौदरी, ब्रहम, प्रकाश, आयरवेद, चरकसंस्थान, जो खेड़ा डाबर नजवगड में सिचुएटेड है दोनों ही गॉर्मेंट कॉलेजिज हैं, A.U.T.C., D.U. से अफिलेटिड है और C.B.PACS, I.P. उनिवरसिटी से अफिलेटिड है मैं परसनली दोनों कॉलेजिज में गया हूँ, दोनों कॉलेजिज में मैंने स्टूडेंट से डारेक्ली बात किया है वहां मैंने हॉस्पिटल एंड कॉलेज, दोनों विजिट किया है तो basically इस वीडियो में मैं एक detailed comparison करने वाला हूँ दोनों colleges का, तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले location की बात कर लेते हैं, AUTC करोलबाग में है, जहाँ आपको किसी भी तरह की कोई transportation problem नहीं होगी और घूमने के लिए भी काफी सारे places present हैं आसपास, वहीं CBPACS एक village खेडा डाबर में हैं, जो 7 km दूर है नजवगर मैट्रो स्टेशन से, यहाँ अगर आप up-down करना चाते हैं, तो आपको थोड़ी transportation problem face करनी पड़ेगी और यहाँ घूमने, चिला उट करने के लिए भी जो जगा है, वह आपके college से 7-8 km दूर है, तो अगर हम location के according देखें, तो AUTC की location बैटर है, अगर infrastructure के according देखा जाए, तो CBPACS काफी बैटर है, CBPACS मुझा आपके lab है, physiology, anatomy और आपकी library, काफी बैटर है AUTC से, दोनों में यहा top colleges के list में है, but infrastructure, अगर only infrastructure पर हम focus करें, तो Asia का सबसे बड़ा, जो college and hospital है, वो CBPACS है, and infrastructure के मामले में भी बैटर है, काफी, Now this is the very important point, fees, जहाँ AUTC की fees आपकी per year only 2500 रुपीज है, वहीं CBPACS की per year tuition fee approximately 90,000 रुपीज है, तो अगर आप ज़्यादा पैसे पे नहीं करना चाहते, या आप नहीं कर सकते, तो AUTC आपके लिए एक better option है, माल लिजए आपने BMS college में admission ले लिया, Now आप आप चाहते हैं कि मैं अगले साल भी एक need का attempt दूँ, और BMS भी साथ में करूँ और अपनी need की preparation भी करूँ, And आपका अगले साल मालीजे, selection हो जाता है, तो definitely आप ये BMS का college छोड़ना चाहेंगे, Now bond plays important role, अगर आपके college में bond होगा, तो आपको problem हो सकती है, बट यहाँ पर अच्छी चीज़ ये है कि दोनों ही colleges में bond नहीं है, बट आपकी जो first year की fee आप pay कर देते हैं, वो non refundable होगे, अगर stipend की बात की जाएं, तो Ayurvedic and Yunani Tibia college का जो stipend है, वो पूरे इंडिया में सबसे जाद है, जो Ayurvedic and Yunani Tibia college में आपको last year में stipend दिया जाता है, वो है आपका around 23 to 25,000 रुपीज पर मन्द, सीबी पैक्स की बात की जाएं, तो वहाँ पर जो आपका stipend आपको मिलता है last year में, वो है आपका around 16 to 17,000 रुपीज पर मन्द, सिख्थ पॉइंट है आपका clinical exposure, दोनों ही college में आपको अच्छा clinical exposure मिलेगा, बट सीबी पैक्स में patients visit AUTC से काफी जाता है, यहाँ daily 1000 से 15,000 patients visit करते हैं, सीबी पैक्स का hospital, one of the best ayurvedic hospital है, यहाँ ayurved और modern, दोनों का इस्तिमाल करके मरीजों का सफलतम इलाज किया जाता है, यह recent में भी first ayurvedic hospital था जिसमें COVID का successfully management किया गया, और COVID के patients को treatment दी गई, तो अगर हम clinical exposure की बात करें, तो no doubt, CBPACS में आपको ज़्यादर बैटर मिलेगा, तो दोस्तों यह कुछ important factors थे, जिने आपको consider करना चाहिए, दोनों में से किसी एक college को choose करते हुए, wish you best of luck for your career, thanks for watching me.